हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं indrapal और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा एक आसान तरीका जिसकी मदद से आप सभी अपने प्रोडक्ट्स पे जो है कुछ इस तरह का Badge ऐड कर सकते हैं, जैसे कि आप मेरी वेबसाइट पे देख रहे हैं। अगर दोस्तों इसके सिंगल प्रोडक्ट पेज पे देखते हैं तो यहाँ पर भी जो है प्रोडक्ट इमेज पे एक Badge दिखाई दे रहा है जिसमें लिखा हुआ है made in india. तो दोस्तों कुछ इस तरह का Badge जो है आप अपनी वेबसाइट पे ईजिली ऐड कर पाएंगे और इस Badge को जो आप अपनी वेबसाइट के एडमिन पैनल से भी मैनेज कर पाएंगे। तो इस वीडियो को जो है लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह का Badge ऐड करने के लिए चलिए चलते हैं हम अपनी वेबसाइट के एडमिन पैनल में। तो जैसे कि दोस्तों मैं अपनी वेबसाइट के एडमिन पैनल में आ चुका हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा मेरे इस वीडियोस में जो मैं theme यूज़ करता हूँ वो Woodmart theme and W P bakery page builder use कर रहा हूँ। तो दोस्तों अगर ये theme परचेस करना चाहते हैं तो theme फॉरेस्ट से ये theme परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों ये theme आपको इंस्टॉल कर लेनी है और जो भी इसकी रिक्वायर्ड plugin है वो सारी प्लगइन्स आपको इंस्टॉल कर लेनी है। जैसे कि दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा जो हम प्रोडक्ट्स पे बैजेस क्रिएट करने जा रहे हैं वो हम जो है प्रोडक्ट लेबल की मदद से क्रिएट करेंगे। तो वुडमार्ट theme में आपको जो है मल्टीपल प्रोडक्ट लेबल्स मिलते हैं। वो देखने के लिए सिंपली आप यहाँ पे शॉप पे अगर क्लिक करेंगे, शॉप में यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है प्रोडक्ट लेबल्स। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं न्यू लेबल है, हॉट लेबल है और काफ़ी अदर लेबल्स हैं। तो दोस्तों हम जो रिप्लेस करेंगे जैसे कि न्यू लेबल को हम जो है Badge में रिप्लेस करेंगे, जो कि आप अपने प्रोडक्ट से भी मैनेज कर पाओगे। जिस भी प्रोडक्ट पे आप जो है Badge ऐड करना चाहोगे तो सिंपली आपको जो है न्यू लेबल इनेबल करना है, तो उस प्रोडक्ट पे वो Badge दिखाई देने लगेगा। तो वो करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर कुछ सेटिंग्स करनी होंगी। तो दोस्तों सेटिंग्स करने के लिए हमें सबसे पहले जो न्यू लेबल है उसकी इस क्लास को सर्च करना होगा। तो उसके लिए हम यहाँ पे जो है राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों ये न्यू लेबल को आपको इंस्पेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे इंस्पेक्ट एलिमेंट पे क्लिक करूँगा और जो हमारा न्यू लेबल है उसकी क्लास को हम जो है सर्च करेंगे। तो जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पर एक क्लास है जिसमें लिखा हुआ है न्यू प्रोडक्ट माइनस लेबल। इस क्लास को आपको जो है कॉपी कर लेना है। कॉपी करने का दोस्तों आपको जैसे कि ये क्लास है इसमें थोड़ा सा आपको चेंजेस करने होंगे। तो हमारा जो प्रोडक्ट लेबल है, प्रोडक्ट लेबल को आपको जो है पहले रखना है। तो उसके पहले मैं एक डॉट दे देता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे न्यू एंटर करना है। न्यू लिखने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो है दो बार सेमी कॉलन टाइप करना है। इसका दोस्तों आपको यहाँ पे लिखना है बिफोर। तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कोई भी कंटेंट आप जो है किसी एलिमेंट के पहले या बाद में ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप दोस्तों बिफोर और आफ्टर यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मैंने अपनी वेबसाइट पे यहाँ पर किया हुआ है। आप जैसे कि यहाँ पर जो है ड्रॉप विला प्राइस देख सकते हैं, जिसको दोस्तों मैंने जो है प्राइस के पहले ऐड किया हुआ है। जैसे कि यहाँ पर ड्रॉप विला प्राइस है और ऊपर इसके जो है रिटेल प्राइस है। तो कोई भी एलिमेंट को आप जो है बिफोर और आफ्टर ऐड कर सकते हैं किसी भी टेक्स्ट या फिर क्लास के पहले। तो जैसे कि दोस्तों आपको यहाँ पे जो है बिफोर लिखना है। बिफोर लिखने के बाद आपको यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस एक ओपन करना है। ओपन करने का दोस्तों आपको यहाँ पे लिखना है कंटेंट। तो मैं यहाँ पे जो है कंटेंट लिखता हूँ।
और आपको यहाँ पे कोलन देना है। कोलन देने के बाद आपको यहाँ पे जो है यूआरएल लिखना है। जैसे कि दोस्तों हमारा जो Badge है वो एक यूआरएल फॉर्म में है, मतलब एक इमेज फॉर्म में है, तो हम यहाँ पे जो है यूआरएल लिखेंगे। यूआरएल लिखने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो है ब्रैकेट्स ओपन करना है और क्लोज करना है, और उसके अंदर दोस्तों आपका जो इमेज यूआरएल है आपको पेस्ट करना है। तो मैं यहाँ पे जो है इमेज यूआरएल ले लेता हूँ अपना Badge का। तो जैसे कि दोस्तों हमारा एक Badge है जिसमें लिखा हुआ है made in india. इस यूआरएल को मैं जो है यहाँ से कॉपी करता हूँ और आपको यहाँ पे जो है ब्रैकेट के अंदर इमेज यूआरएल को पेस्ट कर देना है। इसका दोस्तों यहाँ पर सेमी कॉलन देके इसको बंद कर देना है और आपको एंटर देके इस क्लास को कर्ली ब्रेसेस से क्लोज कर देना है। इसको यहाँ से कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने का दोस्तों हमारा जो सीएसएस है, जैसे कि ग्लोबल सीएसएस में हम इसको ऐड करना चाहते हैं, तो आपको इस क्लास को यहाँ पर ऐड कर देना है। इसका दोस्तों आपको यहाँ पे सेव चेंजेस कर देने हैं। तो दोस्तों सेव करने का चलिए दोस्तों हम अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करके देख लेते हैं एक बार। तो मैं यहाँ पे जो है अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं न्यू के पहले हमारा जो है इमेज एलिमेंट आ चुका है जिसमें made in india लिखा हुआ है। अभी दोस्तों आपको जैसे कि ये बैकग्राउंड कलर आ रहा है उसको आपको रिमूव करना होगा और जो टेक्स्ट न्यू आ रहा है उसको आपको रिमूव करना होगा। तो वो रिमूव करने के लिए सिंपली हम यहाँ पे जो है राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद इस एलिमेंट को फिर से आपको जो है इंस्पेक्ट करना है। अभी जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो है क्लास है हमारा new space product minus level. इसके आगे अगर आप चेक करें तो यहाँ पर एक क्लास दिया गया है जिसमें लिखा हुआ है product minus level dot new. इस क्लास को आपको कॉपी कर लेना है और आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने का दोस्तों आपको यहाँ पे लिखना है बैकग्राउंड कलर, जैसे कि हम यहाँ पे जो है इसी को कॉपी कर लेते हैं। आपको यहाँ पे जो है कोलन देना है और आपको यहाँ पे लिखना है ट्रांसपेरेंट, ठीक है। और आपको यहाँ पे जो है सेमी कॉलन देना है। इसका दोस्तों आपको यहाँ पे लिखना है फॉन्ट साइज, जो हमारा न्यू लिखा हुआ है उस फॉन्ट को हम जो है हटाएंगे, मतलब हाइड करेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे फॉन्ट साइज और उसको आप ज़ीरो कर दीजिए। इसका दोस्तों यहाँ पे जो है कर्ली ब्रेसेस से इस क्लास को क्लोज कर देना है और आपको कॉपी करने के बाद इस क्लास को सीएसएस में पेस्ट कर देना है। तो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। इसके बाद इस ऑप्शन को आप सेव कर दीजिए। तो दोस्तों इस पेज को जो है हम फिर से रिफ्रेश कर लेते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं हमारे जो बैकग्राउंड में कलर और टाइटल था वो हाइड हो चुका है। अभी इसके अलाइनमेंट को आपको थोड़ा एडजस्ट करना होगा। तो अलाइनमेंट को एडजस्ट करने के लिए सिंपली आपको फिर से इंस्पेक्ट एलिमेंट पे क्लिक करना है। और जो जैसे कि राइट साइड में आप देख रहे हैं यहाँ पर हमने जो बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट और फॉन्ट साइज ज़ीरो दिया था, वहाँ पर दोस्तों आपको जो है पैडिंग ज़ीरो लिखना है। और जैसे कि दोस्तों आपको लेफ्ट साइड में कुछ मूव करना है इस Badge को, तो हम यहाँ पे लिखेंगे मार्जिन लेफ्ट। वहाँ पर दोस्तों आप जो है minus ten minus five P X दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जो है माइनस टेन देता हूँ। तो जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं हमारा जो Badge है वो प्रॉपर आ चुका है। अब इस क्लास को आपको जो है कॉपी कर लेना है, जैसे कि हमने ये क्लास क्रिएट की थी उसमें पेस्ट कर देता हूँ। और आपको यहाँ पे जो है मार्जिन लेफ्ट लिखना है।
इस क्लास को मैं जो है यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ सी एस एस कोड को और आपको यहाँ पे इसको रिप्लेस कर देना है फिर से। मैं यहाँ पे सेव ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। हम इस पेज को जो है फिर से रिफ्रेश करके देख लेते हैं। तो जैसे कि दोस्तों देख पा रहे हैं हमारा जो अलाइनमेंट है वो प्रॉपर आ चुका है। अभी दोस्तों इस Badge को आप जो है कैसे मैनेज करोगे आपके एडमिन पैनल पे, तो वो मैनेज करने के लिए सिंपली आपको जो है कोई भी प्रोडक्ट एडिट करना है। जैसे कि फिलहाल दोस्तों हमारे इस प्रोडक्ट पे जो है कोई भी Badge नहीं है या फिर इस प्रोडक्ट पे Badge है तो उसको आप जो है कैसे डिलीट करोगे। तो वो डिलीट करने के लिए सिंपली आपको उस प्रोडक्ट को एडिट करना है। जैसे कि इस प्रोडक्ट पे हम जो है Badge ऐड करना चाहते हैं और इस प्रोडक्ट से Badge हटाना चाहते हैं। तो दोस्तों हम इस प्रोडक्ट के नीचे आएंगे तो यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको ऑप्शन मिल जाएगा जिसमें न्यू लेबल है। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं ऐड न्यू लेबल, इसको आपको टिक कर देना है और आपको दोस्तों पब्लिश बटन पे क्लिक कर देना है। तो बेसिकली दोस्तों हमने जो है एक ट्रिक यूज़ की है यहाँ पर अपने प्रोडक्ट पे Badge ऐड करने के लिए। तो इस पेज को जो हम फिर से रिफ्रेश करते हैं तो जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं इस प्रोडक्ट पे भी जो एक Badge आ चुका है जो कि made in india यहाँ पर भी आप दिखा रहा है। तो दोस्तों अभी इस प्रोडक्ट के Badge को आप जो है कैसे डिलीट करेंगे, तो सिंपली आपको उस प्रोडक्ट के इमेज से Badge को डिलीट करने के लिए न्यू लेबल को आपको जो है डिसेबल कर देना है। तो मैं यहाँ पे डिसेबल कर देता हूँ तो इसको आपको जो है पब्लिश कर देना है। इस पेज को फिर से रिफ्रेश करते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं हमारे जो प्रोडक्ट से Badge है वो गायब हो चुका है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप भी जो है अपने प्रोडक्ट इमेज पे कुछ इस तरह का Badge ऐड कर सकते हैं। बेसिकली दोस्तों हम जो है तरीका इस वजह से यूज़ कर रहे हैं क्योंकि दोस्तों हर इमेज को एडिट करना, उस पर Badge ऐड करना काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग होगा आपके लिए। तो यहाँ पर जो है हमने सिंपल ट्रिक यूज़ किया है जिसकी मदद से आप अपने प्रोडक्ट्स पे जो है Badge ऐड कर सकते हैं और उनको जो है मैनेज कर सकते हैं। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कुछ ही सुझाव या फिर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को जरूर Subscribe कीजिए, because इस तरह के वीडियोस मैं हमेशा आपके लिए लाता रहता हूँ। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching.